तो सब्सक्राइब करो ये लाल वाले बटन का कलर चेंज कर दो और पहले लाकिन को दबा दो ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए ओके दोस्तो तो स्टार्ट करते हमारी वीडियो और यहाँ पे आज हम लोग बात करने वाले हैं पपजी मुबाईल के दो कमाल के अपडेट के बारे में बहुत साइग और बहुत तगड़े अपडेट है गाई देक ही रेंगल वर्जिन 2 और एक स्टोरी मोड के बारे में बह तो तो वीडियो स्टार्ट करते हैं पहले चीज बता दूगाई तक आपने अपिटा चैनल को सब्सक्राइब निए तो प्लीज सब्सक्राइब करो या निचे लाल वाले बटन का कलर चेंज कर दो उसको रेट से वाइड कर दो क्लिक करके फटावट से और बेल आकन को दबा तक कि जब भी मैं कोई सी वीडियो अप्लोड करूँ या फिर लाइफ इस्ट्री में स्टार्ट करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए येस गाइज मैं रात में डेली आट बजी के बाद लाइफ करता हूँ तो अगर आप लग ये वीडियो रात में आट के ब बारे में भी देखने को मिल जाएगा और स्टोरी मोड के बारे में आपको बताने वाला हूं समझाने वाला हूं मैं वीडियो प्ले करूँ आपको सबकुछ खुदी धीरे-धीरे समझते आज आएगा ओके तो बहुत सही है यार इरेंगल वर्जन 2 आने वाला में मिलने वा तो फहले हम लोग चलो देख लेते हैं तो यहाँ पर देख लो यह है हमारा Irangle version 2 तो इसमें आईए सारी देखो पूरे changes कर दी गई है यह और यह अपना पूरा milda power वाली जगह है उपर की जगह जो होती है वो वाली जगह है यह सारी पूरी जगह change हो चुकी है तो अभी scene क्या था Irangle बना कैसे मैं story mode की बात कर रहा हूँ Irangle बना कैसे इसके बारे में भी हम लोग को देखने को मिलने वाला है अभी जल्दी next वाले update में जो story mode की तरह रहेगा story mode की तरह हम लोग खेलने वाले हैं इसमें Irangle बिल्द कैसे हुआ क्या हुआ था यहां के लोग कहां गए यह पूरा आइलेंड खाली कैसे है ठीक है तो यहां पर यह सारे लोग रहते थे school था बोट याड डॉक याड था सब कुछ था यहां पर सारे लोग रहा करते थे बट वह गए किदर तो यह बंदे का आप पोई पोटो बोट जागा देखने को मिल लगा देखो यह school में भी है तो यह यहां का king हुआ करता था यह उसका flag है यह यह रैंगल का flag है यह और यहां का king हुआ करता था यहां पर कुछ लोग attack करे थे जिनोंने पूरी city को खतम कर दिया था ओके देखो यह पूरा attack है जो कि बेश है 1965 पे 1965 में attack हुआ था तो वहाँ पे attack की वज़े सब लोग मर गया main part केमेशकी था यह main मतलब पूरे उदर पे केमेशकी एक town था जहां से पहले वो लोग attacker लोग आये थे complete और फिर वहां से सारे चीज़े शुरू हुई थी तो इस तरीके थे सब शुरू हुआ था और आप लोग को ना यार एक प्लेन भी दिखता होगा और ओके मतलब एक प्लेन दिखता होगा आप लोग जो घिरा हुआ होता होगा स्टैबलर के पास है I don't know कहाँ पे है बट वो प्लेन से वो लोग आये थे अभी मैं आपको आगे दिखा दूँग यह बंकर भी रहते हैं उसमें जिसमें लोग छुपे होते हैं वहां पे आके वो लोग मार देते हैं उसे और यह वो राजा का बंकर होता है किंग का बंकर होता है वहां पे आके उसे मार के डों कर लेते हैं रहे हैं मार के यह पूरी जगह ले सकते हैं तुम लोग बोल रह रहे हैं नहीं मैं कुछ भी नहीं बोल रहे हैं यह वीडियो चल रही है यह वीडियो पूरीं इंग्लिश में है इस वीडियो का लिंक आपको नीचे दिस्रिप्शन में दे दूंगा आप लोग जाके ऑफीशियल पपजी के ऑफीशियल यूट्यूब चैनल पर ये वीडियो अफ्लोडेड है ठीक है तो जाके देख लेना इचे description ने मिल जाएगा यह आप लोग देखे रहों यहां की jail है इरेंगल की jail है यह वाली तो यहां पर पूरा ऐसा scene था इलोग का jail setup था जेल में यह लोग साब आए पूछ करें अपना यहां पर तो यासनाया में होता है वह वाला jail तो बहुत सही था यार आप लोग और आप लोग को यहां पर एक वीजोल एक्स्पिटेंस भी देखने को मिल रहोगा जो की इरेंगल वर्जन 2 से लेटेड़ आप लोग देख सकते हो पुरा setup है इरेंगल वर्जन 2 पे तो इसका मतलब यह है कि पहले हम लोग को इरेंगल वर्जन 2 देखने को मिलेगा फिर उसके बाद हम लोग को पबजी मुबाइल में शोरी मोड आएगा इस्टोरी मोड कैसा राएगा हम आई थिंक 1965 या 1960 से स्टार्ट होगा मैच गेम फिर हम लोग उसमें स्टोरी खेलेंगे दीरे दीरे बड़ेगा 1965 में अटैक होगा फिर सब लोग मरेंगे फिर हम लोग को फिर शायद बचाना होग चाहिद पबजी त्विच लेके आजाए उसमें ऑके तो ऐसे कुछ सेन रहने वाला है पबजी मूबाइल के इस वाले अप्डेट में बहुत सहीर रहने वाला है और év де ब्रकों बहुत मज़ा आने वाली शोरी मोड में तो यह नीचे कमेंट करके बताना आप लोग कितना एक्साइड़ हो इस चीज के लिए बहुत आ रहा है भाई मैं स्पीचलेस हूं अभी मुझे बहुत मज़ा यह चीज दे के जब मैंने यह वाली वीडियो देखी थी आप लोग भी तो नीचे कमेंट करके बिंदास पूछो गाईस ने त्यार लाइफ इस्ट्रीम में आ जाओ अगर आप लोग यह वीडियो रात में आट बज़ी के बाद या दुपैर में तीन के बाद देख रहो तो मैं इस दोनों टाइम में मैं कभी भी लाइफ करता हूं तो एक बार आ जाना okay so guys thanks watching bye and peace out